रामरम जी स्वस्रेकल नमस्ते स्लाम अलेकुम मैं तोड़ा अपना केशव मुलतानी ते आज मैं आया बठाँ अपने शैद हासी हासी बाबा फरीद दी नगरी बाबा फरीद की नगरी ये क्यों कहा जाता है इसके बारे में हम अंदर चल कर जानेंगे बाबा फरीद यहां पे कितना वक्त रहे इसके बारे में भी हम अंदर चल कर जानेंगे और अंदर चल कर हमें मिलेंगे चानमिया और चानमिया वो हैं जिनका परिवार यहां कई टाइम से इस दरगा की सेवा कर रहा है मैं चान्द मिया जमाली और चार कुटूब दर्गा चार कुटूब ये चार कुटूब इसलिए कहलाती है हम जो इन हस्तियों के कदमों में बैठे हैं ये हमारे हाँ बहुत बड़ा रुद्बा होता है कुटूब का एक वली होते हैं ओलिया होते हैं फिर कुटूब होते हैं बहुत बड़े पीर फ़कीर दर्वेश दिन को होते हैं कुटूब ये चार कुतुब हैं एक ही गुंबद के नीचे और एक ही जगा पूरा खानदान है चार कुतुब इसलिए ये अवल इनका नाम शेख कुतब जमालुद्दीन हास्वी इनके जो पीर होए है गुरु होए है वो वह है बाबा फरीजी जो यहां परमानेंट बारा साल रहे है इनका नाम हास्वी आपने लिखा हूँ इनका है यहांसी रहे इसलिए यह बच्पन से ही रहे आप बाबा फरीजी नहीं इनकी परवरिश करी और चेले भी और परवरिश भी आप नहीं करी पांच साल की उमर में बाबा फरीजी ने इनको ले लिया था तो बाबा फरीजी के कितने चेले थे बाबा फरीजी के तीन चेले अवल तो आप हैं जिनके कदम में हम बैठे हैं फिर इनके दूसरे चेले हैं बाब फरीजी के निजाम उद्दीन ओ लिया जी जी ये गुर भाई हुए पीर भाई हुए तीसरे हैं कलियर शरीव में साबीर साहब जो इस टैम उत्राखंड राज्ये में दर्गा है आपकी आ वो जो उत्राखंड में कलियर शरीव में वो भांजे भी है बाबा फरीज जी के और मुरीद भी तो ये जो तीन इनके शागिर्द थे इसके अलावा भी कुछ शागिर्द थे इनके अलावा भी और बहुत थे लेकिन ये तीन तो ये में खास थे जी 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 एहांद हस्वई फिर इनके बेटें शेयिशक बुर्हानुद्द्द०्ध ये आप जो बरबर में बैठे हैं पिर इनके बेटें व Reid वह थे से कुट ऐस पुन्हबरु पर उनके उसरे कुटे उसमें शेकuki खुतब मुर्त्द्धिन ये बाप बेते बोठे पुटे पड़ इस शेर में नहीं आशी में नहीं हरी हाने में नहीं ये बाहर मुल्क में आपका नाम है आपका इतिहास है आपका किताबों में ना और हम लोग DNS को आए कि जब यहां से cuk cumplो से इनकी हैं किर्केट थेल्वन है आपने सुना होगा वह अमारे खांदान से इनकी ओलाद है वो हमारे से पहले थे अच्छा वो इनकी ओलाद है आपके खांदान से पहले और यहां थे हम आए हैं, हमारे दादा जी जो आए, मेरे दादा जी, वो आए हैं सन 69 में, और यहां पे यह जब सन 47 मार काट हुई, यह खाली हो गई, वो लोग चले गए छोड़कर, फिर यहां पे आदम पब्लिक आगई थी, जो विचारे परेशान थे, जो महां से आए थे, मुश्किलो आए थे आकर, यहां रियाईश हो गई थी उनके जाने के बाद, हम नहीं आए थे जब तक, यहां रियाईश हो गई थी, नबे सौ के करीब यहां पे मकान हो गई थे, यहां पे बच्चे वगएरा भी जनम होए हैं, बैंसे, जानवर भी बंदे हैं, सब कुछ हो आए, दादा जी आए सन उनसट में सबूत लेकर आए, जो निजाम उद्दीन वाले हैं, जो महां के गदी नशीन वगएरा थे उस तेम पे, वो भी आकर पड़ गए थे, वो कहन लगए हमारी दरगाए हैं, जी, यहां रहे, इधर से हमारे दादा जी आ गए, इधर से वो आ गए उनसे भी लड़ाई चली हमारी, उन्होंने एक उर्स भी किया, सन साथ में निजाम उद्दीन ओल्यावरे पहले उर्स किया है, यहीं पड़े रहे, दरगा की आलत नाजुक हो गई थे, फिर दादा जी आ गए, दादा जी थे ही, वो इस साइड में पड़े थे, दादा जी फिर जब उनका उर्स खतम हो गया, सन साथ की बात है, कि अब दादा जी के साथ मुरीद भी थे हमारे, उनके चेले थे, परिवार्त भी था, तो उनसे अधा हमारे दादा ने का कि भाई अब इन्होंने निजाम उर्स कर लिया है, अब इनसे जो सामान लेकर बादार के लेक अब यहाला है, तर्ज़े वगारा है, टैंट बगारा यह हमें दे दे, हम इनका किराव दे देंगे, यह दे दे निटा दे, तो निजाम उन्हें मना कर दिया था, क्यों तलखी आ गए तो इद्यानी था, टेक है, वगया दादा अब ने मंगवा लिया था, फिर दादा ने सन इक सट में उर्स किया जी पहला उर्स और जो यहां रियाश थी उनको फिर सबूत के साथ दादा ने दिखाए वो पबलिक तो निकाल दी जी पिर सरकान अलाट कर दी शहर वो हो गया था तब से यह हम सन उर्सट में आकर तब से आज तक हमारी हम इनके खास वलाद में हम हमारी गद्धी चल लगी है खांदानी पीड़ी दर पीड़ी समझे सा मैं 24 भी पीड़ी में बैठा हूं और माशा आलला से यहां हमारे उर्स होते हैं बहुत शानदार उर्स होते हैं हमारे मुरीद लोग हजारों की तादाद में हैं चार दिन के उर्स होते हैं अब बता र सीधे पाकिस्तान पाक पट्टन पहुंचे ते यह कौन सा दोर था जब बाबा फरीद यह आया था थे यह दोर तो जनाब कम से कम अब इनको 778 वा साल लग लग रहा है हमारा जो अब यह उर्ष होगा अपरयासे 778 वा साल हो ऑच्छा तब थे तब थे थे ठींगे ठीकर ठीकर वो तो यह अच्छा यह यह अच्छा यह चारों प्थिप का आपको मैंने बता दिया यह जो मजारात हैं यह इनकी तीन्नों कुतसाहब की पतनी हैं अरे वाँ इनकी बीवी हैं इनकी और उनकी और उनकी गुरानों दिन सूफी साब की ए जी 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 इसमें आमने ये तारीफ ये तवारिफ वाला सब इतियाद लिखा रखा है बिलकुल दिया हुआ है तो इसलिए जनाब अब यहां मानता बहुत है हिंदु भाई बह हो रही है कि गौल्मिन्ट ने सरकार ने हर्याना सरकार ने जो अर्याना सरकार का पूरा तत्वी भाग है उसकी तरफ से एक करोड़ नौ लाख रुपिया मन्जूर वाव है जो यहां दरगा में लगेगा अच्छी बन जाएगी और काम शुरू भी हो गा है आप देख भी सुने ये गुंबद जी इनके जमाने में नहीं था खुतब साब गे अच्छा और इनके भी जमाने में नहीं था तो ये चार दिवारी थी हाँ खाली था चार दिवारी थी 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 थ बाश्या फिरोश्या तुगलक आया उनके जमाने तीसरे कुटब साब में वो गद्धी पर आ गए थे बाश्या फिरोश्या तुगलक को मालूँ हूँ कि यहां कोई फकीर रहता है तो वो मिला था आपको बुलाया भी था आप दिल्ली पहुंचे भी थे और यह गुंबद फ के अफिरोश्या थे बृट बड़ी मज्जित हैं माशा ते नमाद होती है फांचार तैंप जमा की भी उते है तो वह भी उसी नहीं बनवाई थी उसका काइधा था मुँहमद नोगलक का भी उनके बिट फिरोश्या तुगलक का भी जहां भी जाते थे मसजिद बनवाते थ जहाने थे दिए वो मस्जिद भी और यह उसी कही बनवाए नहीं तो जो मुझे याद आ रही है जो मैंने अपने बच्छपन में देखी हैं दो तो मुझे अच्छे से याद है जिनको गुर्दवारा बनाया गया है जो एक तो परताब बजार में है ठेक है दूसरी एक है वो तो चेले राम का गुर्दवारा, इसके अलावा कौन-कौन सी थी, इनके अलावा यहां तो यह जासे लाई-चाडी है, यह जासे भी है निया, टिकोने पारक पे, जहां अब शराब का ठेका है, उसके सामने बिल्डिंग है अब, बिल्कुल-बिल्कुल है, उसकी थोड़ी सी अब निशानी दिखाई जारी, इस तरह से मेरा आप जासे है, आप चैप भी देखने ना, यह मस्जित थी बहुत बड़ी, और यह डड़डल में जाते हैं ना, यह गोल-कोठी है, गोल-कोठी से आगे को चलकर, वो तो अभी खतम हुई है, वहां पे मस्जित थी बहुत ब गा वह बहुत बड़ी मस्जित थी, अब कुंसे बाले मंदिर बन पर यह अच्छा, वो वो उपड़ ने जो अपना केले वाले लोड़ पर जो गुरदु आ रहा है, अहां पर भी कुछ था, वहां पी मस्जित थी, चान चोड़ लेए गली वेह ना, उसके गली थी अंदर जिसको मस्जिद से गुर्दवारा बनाएगा उसके समने गली जा रही है उसके गली के अंदर चले जाएं जहां गली खतम होती है तो मुड़ती है बाय हथ पे वहां एक मस्जिद थी यह गाउं यहां सिपर है जी आपको तो मानू मोगा तो अभी मेरे पास एक दिन सरदार ज वो मेरे पास आए, उन्होंने आज तक उस मजडिद को कायम कर रखा है, उसको सिंभाल रखी है, सरदार जी ने, तो वो मेरे पास आए, मना आगा सरदार जी, कि बहुत बड़ी मैं इस इस तरहे आया हूँ, आपके पास, मजडिद है, वो फोटो स्टेट करा के कौफ यह भी मैंने देखी, सब कुछ देखा, अब भी काम चला है, बहुत बड़ी मस्जिद है, कि इसको मैंने सिमा लखा, और मैंने मही साथ, कोई साथ नहीं देता गाउँ, गाउवानों ने तो यह कहा, भलके कि इसको ढढ़ा दे, उन्होंने ने कहा, कि मैं अपनी जिन्दगी में त पर जहां तक होगा सेवा करूँगा, बिल्कुल, कि कोई भी मख़ब किसी भी मख़ब के लिए बुरा नहीं है, और उसको आज तक जनाब सिमा लखी और अब भी महां पर काम लग रहा है, फोटो स्टेट लेकर आएगा, कि आप से मैं मदद लेना चाहता हूँ, थोड़े, मुझे वाह के लिए मश्चिद के लिए करूं, हाँ मुझे घुरू गुरूंद लगुरू पढ़ता हूँ, और मेरे सात कोई नहीं देता नहीं। में खड़ा करा, मैं नमाज कर टाया, मैं नमाज पढ़ता हूं, फिर मैंने सारा बताया पने मुसल्मान भाईयों को, यह सर्दार जी हैं, सिपर गाउं के, इस इस तरह से मुसल्मान थे हैं, मैंने वो गोटु स्टेर दिखाई सबको, और भाई बना का, यब इस तेम इनोने मस्जिद को कायम कर रखी है, सिंभाल रखी है, क्यों हम मुसल्मान थे हैं नहीं, और अब इनोने काम लगवा रखा है, तो जादा जादा इसमें आप मदद करों, उनके लिए उन्हें थीजिन-चार हजार रुपिया हो गया था, अब देखो, यह तो बड़ा अच्छा एक अपने मुझे बता दिया, मस्जिदों के बारे हम हांसी की मस्जिदों को याद कर बहुए, अब यह याद हांसी वालों को याद रहेगी, यह जनाब, जिस जगह पर हम और आप खड़े हैं, यह बाबा फरीज जी का चिला है, यह चिला इसलिए बोला जाता है, जहां 40 दिन बैठ कर अबादत की जाती है राद दिन, 24 गंटे, इसको चिला बोलते हैं, अब यहां हम खड़े हैं, यह बाबा फरीज जी जो हुए हैं, यह खास अस्थान, खास जगह उनकी हैं, बाबा फरीज जी की, यह पूरी बाबा फरीज जी की जीवनी है, यहां 12 साल रहे, इस ज जगह पे 40 दिन बैठ कर अबादत की, चिला किया, समझें साहब, 12 साल परमनेंट रहे ते हैं यहां पर, यह वो जगह है, चिला बाबा फरीज गंज शकर रहमतुल्ला अले, चिला बाबा फरीज गंज शकर, अब गंज शकर कभी आप पूछ लें, सवाल कर लें, वो बता द गंज शकर भी क्यों मशूरे गंज इनको एक लगब मिलिया था, गंज शकर का, नाम तो बाबा फरीज मसूद, गंज शकर, अब गंज शकर लगब क्यों पड़ा, थोड़ी सी बता दूँगा, इतिहास तो लंबा है, आपको बच्पन में शकर खाने का शौक था, अच्छा, अब जारा गया, वो लिक्पन में शकर खाने का, तो क्या था, जब आप नमाज पढ़ते थे, बच्पन से ही नमाज, जब आप नमाज पढ़ते थे, आपकी वालदा, आपकी माताजी, थोड़ी सी शकर, उनके जहां पर, जहां नमाज होती है, जिस पर नमाज प नमाजा साखने है, यह सिलसिला चलता रहा, और एक इस वुश्ता हो था, जिसमें उनकी जेवो में चीड़ियां भर गई थे, यह सिलसिला चलता रहा, अब अच्छी, इस शकर देते रही, फिक्याबा थोड़े हुशियार हो गये, जब हुशियार हो गयनों तो माजनी हो आ जब तो बच्पन था, नमाज बच्पन से, जब वो शक्कर बंद कर दी वालदाने, तो गैब से, खुदा की तरफ से शक्कर आने लग गई, उसी जगह ही, जब के माँ ने बिल्कुल बंद कर दी थे, अब जब देखा, फिर वो खावे, तो मा ने देख लिए, माने शक्कर तो बंद कर दी, इसकी फरीद की, ये शक्कर खा रहा है कहां से, ये जाता भी नहीं, फिर पूछा, बाबा फरीद जी से, ये फरीद ये, शक्कर तुमा ने तेरी बंद कर दी, तु कहां से आती है, कि मेरा खुदा भीजता है, ये इतनी बड़ी हस्ती हुए है, तब आपका नाम लगब गंज शकर पड़ा, ये है, वो, आप गह सकते हैं, ये, जनाब जिस, ये मजार, जिस मजार के पास हम आप खुडे हैं, इनका नाम है, गाजी हमीद उद्दीन, ये कौन है ये जो बड़े अंदर जो बड़े खुतब साहब खुतब साहब है शेख जमारुदीन हासवी उनके पिताजी का है ये मता उनके वालिस साहब का है जिनकी गद्मों में हम बैठे थे उनके वालिस साहब का है इनका नाम है हजरत काजी हमीद अद्दीन काजी किसको बोलते थे उस जमाने में जैसे आज का S.D.M. होता था, यह होता है, जिस शहर का काजी बनता था, नुक्त करते थे, आप की ही महुर लगती थी, तब वह काजी बनता था, इतना बड़ा इनको रुद्बा मिला हुआ था, यहां जनाब यह लिखा है, मजारे पाक, हजरत काजी, हमीर अद्दीन, जी, वालिदे, मौतरम, हजरत शेक उतब जमाने हैं, यह उनका मतार है, मैं अपने सुनने वालों से माजरत चाहूंगा कि उनको हिंदी नहीं आती है, इसलिए बोल के बता रहे हैं, यह जनाब, आप जो देख रहे हैं, यह जनाब आप यह एक तरीके की कबर है, अब कबर किसकी है यह, यह कबर है, रजियाना सुल्ताना की, जो रजिया सुल्ताना हुई है, यह यहां पे कैसे आई, कैसे इनको दफन किया, जब यह जंग लड़ रही थी, केथल से जंग शुरू हुई थी, कैथल से, जी, कैथल से जंग लड़ती लड़ती हां से आई, दुश्मन पीछे लग गए, इनकी इज़त आबरू बचाई, और फिर इनकी फोज ने, इनकी जो थेसे पे सालार बगारा, उन्होंने फिर जब वो हो गई, बहुत हुई पिर यहां पे जल्दी में छुपाकर यहां पे इनको चिन दिया था, जी, जी, यही तो यह इबारत है, अरबी में लिखी भी है, क्यूम मैं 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 बता देता हूं, हमारे वाली साहब ने, मुझे इसके बारे में खुद अपने हाथ, अपने कलम से लिख का दिया था, मगर उनने यही लिख था, कि एक मस्तूरा मस्तूराद मनला मौरत, एक मस्तूराद जो बहुत बड़े रुत्बे वाली, उसकी कबर है, यह इतना मुझे लिख कर जरूर दिया था, फिर बताया था कि हम भी सुनके आये हैं, हम भी सुनते आ रहे हैं कि रजिया सुनताना की है, यह इतनी मेरे पास हिस्टरी है बसुद पास है बसुद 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 बसु नवाज दीजिये के हम हैं गदा तेरे दर के नवाज दीजिये के हम हैं गदा तेरे दर के ये लिखा हुआ है जिस जगा हम खड़े हैं जिस मजार के पास खड़े हैं इसको बारादरी बोलते हैं, ये जो मजार है, ये बहुत बड़े वली, ओलिया, अल्ला के वली हुए हैं, ये जो दर्गा चार कुतुब हैं, जो बड़े कुतब सहाब हैं, शेक कुतब जमानुदीन हास्भी, उनके पड़पोतों में हैं, आठवी पीड़ी में हैं, जो चार कुतुब हैं, उनके पड़पोतों में हैं, इनका नाम है मुहम्मद रम्दान शाह, और मेरे ये पड़दादा सकरदादा हुए, मैं इन से, मैं इन से साथवी आठवी पीड़ी में हूँ, ये उनका मजार हैं, उनकी ये बारादरी है, ये लिखाव है, कत्बे जो ल ये ये तारीक है, इतिहाद, ये भी मालिप शाएप का पिता जी का ही लिख्यक इन दर्गा ली है उन्हों की दर्गा के बारे लिखा कि कब ली गई, इसका टाइम था ये वो लिखावा है सारा, ये तो लिखावा है 786, अल्ला बे नियाज है, बे परवा है, इसके महमें तो यह है और ये लिखावा है, मेरे कुछ नहीं, मगर हमारे वारी सहाब का लिखा हुआ। कि यह दो इसकीनर हैं कुमबज हैं यह दो इंग्रेज हो के मिया भीवी के जब तोड़े जा रहे हैं इन पर काम चला है सरकार की तरफ से इनकी रिपेरिंग होनी है यह इनके थे इंग्रेज थे दो मिया भीवी जब तीसे कुतब साफ का जमाना था कुतब मुनवरुदीन तीसरे कुतब साफ उनके जमाने में यह इमान ले आए थे मुसल्मान हो गए थे और तीसरे कुतब साफ के मुरीद होए थे चेले बने थे इंग्रेज थे इंग्रेज यह भीवी यह उनकी वो है उनके इसकी निशान दे उनके इसकीनर ह और ये मकबरा है वो, सामने, ये लख्षी बंजारा था उस समाने में, बड़े कुटब सहाब का जमाना था, शेक्व जमालॉदली नाथ से निसे बड़े कुटब सहाब, उनकी हयात में लख्षी बंजारे ने उसको बनवाया था, गुटब सहाब के लिए, कुटब साहब से बोला था, फिक लो मैंने, कुटब साहब मैंने आप के लिए आपका घर तैयार करा दिए तो अल्ला का हुकम हुआ, कि कुटब साहब रहे और इनकी हयात में वो फोत हो गया, वो गुदर गया, तो उसका ये मकबरा है हाँ लखी बन जा रहा है उसका मजार है उस मखबर में बहुत बड़ा मजार है अंदर जी बनवाया था यह कुतब साफ के लिए मगर अल्ला का हुकम हुआ यह वह यह वह मखबरा है बनाओब शवबरा है उसका मजार क्वकम हुआ है उसका में पहा उसका उसका है उसका है उसका है उसका है